पुलिस को कोई जनता की सेवा नहीं करती, पुलिस अपना ही रक्षा नहीं कर पाता है, जनता के क्या करेगा? पुलिस तो खुद चाकू मार के भाग जाते हैं।
सारे जनता तमाशा देखती है, क्या बोल के कोई करेगा।
यहाँ पे जो होता है कि जो पुलिस वाले कोई सुनवाई नहीं होता, कोई मारा जाता है तो उसी को और मारते हैं। लड़का जैसे कि या लड़की के संग में वैसे उसके संग होना चाहिए बर्ताव।
सब डर ही रहे हैं यहाँ तो, पुलिस वाले तो बिके हुए हैं, बिके हुए हैं, सौ सौ रुपये में बिक जाते हैं और बिक जाते हैं।
पुलिस वाला सुनते नहीं, नहीं पुलिस वाला नहीं सुनते हैं।
फांसी होनी चाहिए, जायज इंसाफ होना चाहिए। ऐसा अगर घटना होने लगे तो हमारी बेटियां कहाँ कैसे चलेगी बाजार, कैसे जाएगी अपना सामान करने लिए, कैसे स्कूल जाएंगी?
ये सामने विधायक का ऑफिस है, उसके विधायक, ये विधायक के ऑफिस के सामने थोड़ी सी दूरी पे सब काम हुआ है मैम, वो लोग कुछ नहीं ध्यान दे रहे हैं।
पचास परसेंट डर का माहौल है।
बचाने वाला एक नहीं होगा, वीडियो बनाने वाले पचास होंगे फोन पे।
ते फील तो जब करेंगे ना जब पुलिस वाले ठीक चलेंगे वो।
राजधानी दिल्ली के शहबाद डेयरी इलाके में बीती रात एक ऐसा खौफनाक हादसा हुआ जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। हम इस वक्त उसी इलाके में मौजूद हैं जहां पर बताया जा रहा है कि एक 16 साल की नाबालिग लड़की को एक सरफिरे लड़के द्वारा कई बार चाकुओं से हमला करके मार दिया गया। उस वक्त इलाके के कई सारे लोग भी मौजूद थे, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई, किसी ने उसे बचाने की कोशिश नहीं की, जिसके बाद एक बार फिर इंसानियत पर सवाल खड़े हो गए। हम आपको दिखा देते हैं कि यही वो जगह है जहां पर बीती रात एक 16 साल की नाबालिग की बेरहमी से कई बार, बताया जा रहा है कि 40 से ज़्यादा बार चाकुओं से गोद कर हत्या किया, हत्या कर दी गई। इतना ही नहीं, जब लड़के का इससे भी मन नहीं भरा तो लड़के ने पत्थर से लड़की के ऊपर कई बार हमला किया, लड़की को कुचला। इस पूरी घटना की वारदात पास लगे एक सीसीटीवी फुटेज, जो अगर आप देख पा रहे हैं तो मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे वो सीसीटीवी फुटेज है जिसमें इस पूरी वारदात को, जो घटना हुई थी उसका वीडियो इस पास लगे सीसीटीवी फुटेज में कैद कर दिया गया, जो सोशल मीडिया पर आज जमकर वायरल हो रहा है। इसके अलावा आपको बता दें कि पास में एक विधायक का ऑफिस भी है। जब भी इस तरह की घटना इस पूरे इलाके में हो रही थी, आसपास कई सारे लोग भी मौजूद थे, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई, डर कहे, इंसानियत कहे, किसी ने भी उस लड़की की एक बार मदद करने की कोशिश नहीं की, किसी ने उसको बचाया नहीं। कुछ देर बाद जब पुलिस को इस पूरी घटना के बारे में पता चला तब पुलिस यहाँ पहुंची, लड़की को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन तब तक डॉक्टरों ने उस लड़की को मृत घोषित कर दिया। एक बार फिर हम आपको वो घटना दिखा दे रहे हैं। बताया जा रहा है कि यहाँ पर लड़की मौजूद थी, लड़की अपने किसी फ्रेंड के बेटे के बर्थडे पार्टी में गई थी, लौटते वक्त लड़का उसको मिला था और कुछ कहा सुनी हुई थी दोनों के बीच, इसी जिसके बाद लड़के ने चाकू से कई बार लड़की के ऊपर हमला कर दिया। ये पूरा एक प्लान मर्डर बताया जा रहा है, क्योंकि लड़के के पास चाकू एकदम से कैसे आता है ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है।
लड़के को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। यूपी के बुलंदशहर से लड़के का नाम साहिल बताया जा रहा है, जिसे पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। जिस वक्त इस खौफनाक वारदात को अंजाम दिया गया उस वक्त आस पड़ोस के लोग भी यहाँ मौजूद थे, लेकिन किसी ने भी उस बच्ची को बचाने की कोशिश नहीं की। इलाके में इस वक्त भी कई सारे लोग मौजूद हैं, उनसे जानेंगे, उनसे बात करेंगे।
हाँ जी, हमें सुना है जी कि भैया मर्डर हो गया है, लड़की के मार दिया चक्कुओं से, पत्थरों से मारा है, इतना सुना जी हमने।
आप लोगों को कब पता चला? क्योंकि
सुबह सुबह पता लगा, सात आठ बजे उठे ना, जब बच्चों ने बताया ऐसे ऐसे हो गया, जब पता लगा सर हमें।
आप लोग यहाँ पर हैं, इस तरीके से लड़की जिस तरीके से चिल्ला रही थी, चीख रही थी, किसी ने आवाज़ नहीं सुनी, किसी ने मदद करने की कोशिश नहीं
उस टाइम पर मौके पर नहीं थे, हम मौके पर नहीं थे, होते तो हम भी जरूर मदद करते, हमारी भी बेटी है, सोचो बेटी है थी वो, हम मौके पर नहीं थे उस टाइम पर। मौके पर होते तो हम क्यों नहीं मदद करते, हमारा भी बच्चा ही था वो, यही था जी बस।
लड़की को आपने देखा है यहाँ पर, मतलब पहले भी कभी आई हो?
नहीं नहीं, हमें नहीं देखा, लड़की को देखा नहीं, लड़के को भी नहीं चिनते हम तो।
नहीं, आप क्या कहेंगे?
ना ना, हम लोग पीछे रहते हैं, देखे नहीं हैं। पता चला आने के बाद सुबह पता चला कि यहाँ मर्डर हो गया है। जब हम लोग आप लोगों का देखा यहाँ पर तो हम लोग आ गए देखने के लिए।
जिस लड़की की हत्या हुई है, जिस लड़की का मर्डर हुआ है, उस लड़की को इस इलाके में पहले भी कभी देखा है?
नहीं, मैंने नहीं देखा वो लड़के को।
लड़के के बारे में कुछ
वाली सवाल लड़के के बारे में नहीं बता सकता हूँ। ब्लॉक का है, कोई का वो को कह रहा है गुप्ता कॉलोनी का, कोई कह रहा है जैन कॉलोनी, कोई कह रहा है सी ब्लॉक का है। डिक्लेयर नहीं हुआ है, ये प्रशासन ही बताएगा जिसने गिरफ्तार किया है। लड़का रहने वाला कहाँ का है, किस जात का, हिंदू है, मुसलमान है, क्या है, ठीक है। अभी उसके मजहब में दिखाया गया है कि साहिल खान के नाम से जाना जाता है। उसने हिंदुओं का कोई वो जो माला होता है वो माला पहन रखा रुद्राक्ष का। और ये हिंदू परिवर्तन में क्या लड़कियों को क्या वो करने चाह रहा था, कैसे उसने अपने बस में करना चाह रहा था, तो आप वही जानेगा।
पुलिस यहाँ कब पहुंची, कुछ बताएंगे?
ऐसा जी देखिए, पुलिस के विरोध हम लोग जनता हैं, हम लोग विरोध करते हैं उनका। पुलिस हमारे कोई रक्षा नहीं करती है। पुलिस यहाँ दारू का ठेकेदार है, गली गली में दारू का ठेका खोल रखा है, सबसे मंथली लेता है, उसको गली में नहीं आना, उसको रोड पर घूमना है। कोई छोटा सा बच्चे सिगरेट पीते जा रहा है, उसको पकड़ के चार थप्पड़ मार देना है। कोई आदमी जा रहा है भाई कहाँ से आ रहा है, उसको चार थप्पड़ मार देना, बस उसको रोड पर चलना है। दारू की दुकान कहाँ खुला है, फलाने जगह, हाँ भाई दारू के पैसे नहीं आया। उनका काम ये है, आदमी का रक्षा करना नहीं है। आपने इतने इतने देर से कोई आया पुलिस वाला यहाँ देखने के लिए? कैसे आपसे आपसे कोई बात हुई है? नहीं हुई ना। हम लोग इतने देर से पुलिस का आई है नहीं, पुलिस क्या करेंगे? पुलिस कोई कोई जनता की सेवा नहीं करती, पुलिस अपना ही रक्षा नहीं कर पाता है, जनता के क्या करेगा?
जिस
पुलिस तो खुद चाकू मार के भाग जाते हैं।
जिस तरीके से यहाँ पर इस घटना को अंजाम दिया गया, इसके बाद क्या माहौल है? मतलब कि आपके भी घर में, हाँ,
ऐसा है देखिए, हम लोग पब्लिक है, हम लोग इसका विरोध करते हैं।
जैसे कि इस एंगल को लव जिहाद से जोड़ा जा रहा है, अभी आपने सुना,
वो गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई लव जिहाद कुछ नहीं है। हम जबरदस्ती किसी लड़की को पीछा कर रहे हैं, हम अपने मर्जी से कर रहे हैं, हम लड़की को प्यार कर रहे हैं, लड़की कर रहे हैं, हम प्यार नहीं करते आपसे। ये क्या लव जिहाद हो गया? इस
क्या मांग करते हैं इस, इस तरह के लड़के के साथ किस तरह?
तरह के मांग करते हैं कि फांसी होनी चाहिए, जायज इंसाफ होना चाहिए। ऐसा अगर घटना होने लगे तो हमारी बेटियां कहाँ कैसे चलेगी बाजार, कैसे जाएगी अपना सामान करने लिए, कैसे स्कूल जाएंगी, कैसे कॉलेज जाएंगी? पुलिस कोई रक्षा नहीं करती, पुलिस के ऊपर हम नहीं चलते, पुलिस को हम नहीं मानते। पुलिस अपना रक्षा नहीं कर रहा, जनता की क्या रक्षा करेगा? आए पुलिस वाला हमारे सामने बात करे, वो पुलिस रक्षा नहीं करती जनता की, पुलिस को दारू का पैसा चाहिए।
कितना सहमत है मतलब जिस जब इस तरह की घटना को यहाँ अंजाम दिया गया, आप लोग कहाँ थे?
हम लोग जी घर में रहा जी, अभी जी पता चला कि तो हाँ वहाँ पर मीडिया वाला आया है, ऐसे ऐसी घटना हुआ है, तो हम लोग जी आया देखने के लिए। और जी
जब लड़की चिल्ला रही थी तब आप लोगों को पता नहीं चला कि इस तरह की चीज़ें हो रही हैं यहाँ पर?
ऐसे बात जी, हम जी मोहल्ला का आदमी नहीं है, हम बाहर का आदमी है, हम जी जुगी का आदमी है, यहाँ पर आया है हल्ला सुनने के बाद।
जैसे कि एक सीसीटीवी फुटेज यहाँ का वायरल हुआ है जहाँ देखा जा रहा है जब लड़की को मारा जा रहा था आसपास कई सारे लोग भी मौजूद थे, उन लोगों ने कोई मदद नहीं की। क्या कहेंगे इस बारे में?
मदद जी जब पुलिस वाला नहीं कर सकता तो पब्लिक क्या करेगा? मार के पाँच हज़ार रुपये घुसा दो पुलिस वाले के मगन में रहेगा। आई जो है ना तो मशीन कुदरत रहेगा, पुलिस वाले अपना घर में जाएगा कंप्लेन देने के लिए, बोलेगा हम क्या करेंगे, हमें कुछ नहीं करेंगी, हमने खुद दे, हम अपना घर में मार के गिरा दिया। और कंप्लेन कहाँ कहाँ दिया, डीएम के दिया, मुख्यमंत्री जी के दिया।
तो आपने कभी इस लड़की को आते जाते यहाँ पे देखा है इससे पहले कभी?
ऐसे बात जी हम तो नहीं देखा ऐसे जैसी नहीं जी।
आप जानते थे
लड़की को? नहीं मैम।
आंटी क्या कहेंगी, आप इसी इलाके से हैं?
नहीं, हम इसी इलाका से नहीं, हम उधर इलाका से हैं।
झुग्गियों में रहते।
जिस तरीके से यहाँ पर एक खौफनाक वारदात को अंजाम दिया गया, इसको लेकर क्या कहेंगी? क्योंकि महिलाओं के साथ ये कोई पहली दफ़ा नहीं है, इससे पहले भी देख
यहाँ पर ये होता जाता है, कोई एक आदमी वो दे, देख के क्या करेगा? सारे जनता तमाशा देखती है, क्या बोल के कोई करेगा? सारा जनता तमाशा देखती है। हम लोग
क्या माहौल है, इस तरीके से लड़कियां सेफ नहीं है।
दिन में दारू उतरता है और रात में दारू शराब चलाते हैं, पीते खाते हैं, किसी कोई लड़की भी निकल के जाती है तो वो सारे आम बलात्कार करते हैं, सीना झपटी करते हैं, कोई क्या बोलेगा?
पुलिस कोई कार्रवाई नहीं करती, पुलिस कोई एक्शन
सुनते नहीं है, पुलिस वाला सुनते नहीं है, नहीं पुलिस वाला नहीं सुनते हैं।
क्या लड़की को कभी आपने देखा है इस इलाके में या पहली बार?
हम लोग पर नहीं देखे हैं लड़की की, नहीं देखे हैं।
कुछ पता है लड़के के बारे में? क्योंकि
नहीं, हम लोग लड़की की नहीं देखी हैं, नहीं।
कभी आते जाते देखा होगा, कोई फैमिली जानते हैं?
नहीं।
जैसे कि आपके इलाके में इस तरह की वारदात को अंजाम दिया गया, इसके बाद अपने बच्चों की और बात करें, आपकी भी बेटियां होंगी, बेटे होंगे, कितना सेफ फील करती है और कितना डर का माहौल है?
बहुत डर के माहौल के बोलता नहीं है, डर के मारे चार आदमी यहाँ पर तमाशा देखते हैं, एक आदमी बोल के क्या करेगा, कोई नहीं बोलने के राजी है। हाँ, यही माहौल बहुत खराब हो गया है यहाँ का।
इससे पहले कभी इस तरह की चीज़ें हुई हैं यहाँ पे?
पहले बार हम ये देख रहे हैं इधर का माहौल। ये लड़के के फांसी चढ़ा दो, इसमें क्या है, फांसी रखनी चाहिए।
आपको कब पता चला कि इस तरह की चीज़ें हुई हैं?
दस ग्यारह बजे सुबह पता चला जी। समझ
पुलिस प्रशासन को कब आए यहाँ पे? जब जब यहाँ पे इस तरह की वारदात हो रही थी, सीसीटीवी फुटेज में साफ दिख रहा है कई सारे लोग थे लेकिन किसी ने मदद नहीं की, क्या कहेंगे?
हम तो यहाँ पे थे नहीं जी, हम तो रहते हैं रूप कृष्णा स्कूल की तरफ। हम अभी पता चला तो यहाँ पे आए हैं।
इस तरह के आरोपी के खिलाफ क्या मांग है?
यहाँ पे जो होता है कि जो पुलिस वाले कोई सुनवाई नहीं होता, कोई मारा जाता है तो उसी को और मारते हैं, और जो मार पीट के चले जाते हैं उनका कोई वो नहीं होता है पकड़ तकड़।
आपने देखा लड़की को कभी या लड़के को जो साहिल?
नहीं देखे, लड़की का घर देख के आए हैं अभी, वहाँ पे गए थे, वहाँ पे अभी को वहाँ पे वही है जो जैसे आप लोग यहाँ पे वैसे वहाँ पे भी हैं। अब इंसाफ जो सरकार देगी और हमारा मांग यही है कि जो मतलब लड़का जैसे कि या लड़की के संग में वैसे उसके संग होना चाहिए बर्ताव।
जिस तरह की यहाँ पर घटना हुई है, एक 16 साल की नाबालिग लड़की को चाकू से गोद कर मार दिया गया, इसके बाद क्या माहौल है और कितना सेफ फील करती हैं?
सब डर ही रहे हैं यहाँ तो, पुलिस वाले तो बिके हुए हैं, बिके हुए हैं, सौ सौ रुपये में बिक जाते हैं और बिक जाते हैं।
जैसे कोई नशा पानी करता है कोई बच्चा, वो भी लड़का उस सुनने में आ रहा है वो भी एक नंबर का नशेड़ी था, मतलब वो नशा।
कह रहे दोनों के बीच किसी बात पे विवाद हुआ था?
जी मैम, मुझे तो टीवी पे ही पता चला, जिन न्यूज़ वगैरह देखी होगी तो यहीं पे मार रहा था वो, पहले चक्कू से मारा उसको, उसके सर में, हाँ, फिर उसके बाद में पटिया उठा के उसे मारा।
आरोपी के खिलाफ क्या मांग कर रहे हैं, क्या सज़ा होनी?
मैम कोई कुछ नहीं करता, कोई नहीं कुछ करता। अभी एक लड़की के जो दिल्ली में वारदात हुई थी, जो टुकड़े टुकड़े कर दिए थे उसे, फिर उसके खिलाफ कुछ नहीं हुआ उसको।
इस मामले को भी लव जिहाद के एंगल से जोड़ा जा रहा है कि लड़के की जो पहचान हुई है वो एक मुस्लिम है के रूप में हुई है और लड़की हिंदू है, साक्षी नाम है।
मैम लड़का तो मुस्लिम है, लड़का तो मुस्लिम है।
इसको भी लव जिहाद के एंगल से जोड़ा जा रहा है, आप क्या कहें?
मैम ये तो पॉलिटिक्स वालों का काम है, नेताओं का काम है, उनको तो बस मिर्च मसाला लगा के न्यूज़ वगैरह वो दिखानी होती है, उनको बताना होता है बस। लड़का मुस्लिम है वो। अब जैसे कोई नशा पानी करता है तो वो तो मैम कुछ भी कर सकता है, कलावा पहन लेगा वो, कुछ भी गले में को रुद्राक्ष की माला डाल लेगा। अब जो नशेड़ी है उसको क्या पता चल रहा है।
जब लड़की की बॉडी को ले जाया जा रहा था, जब पुलिस वाले यहाँ आए थे, तब आप लोग थे यहाँ पे?
नहीं मैम, हम नहीं, नहीं मैम, हम तो मैम सामने जो ए ब्लॉक है यहीं रहते हैं, हमारे घर से थोड़ी सी दूरी।
लोगों ने नहीं देखा? आपके भी घर में बहनें होंगी, कितना सेफ फील कर रहे हैं इस तरह का आपके इलाके में जब घटना हो रहा है कि एक लड़की की खुलेआम चाकू से गोद कर हत्या कर कर रहे हैं?
मैम सेफ सेफ फील तो जब करेंगे ना जब पुलिस वाले ठीक चलेंगे वो। मैम कोई नशा पानी करता है लड़का, उसको पकड़ा, कुछ पैसे उसने दिए, मारा, छोड़ दिया। अब मैम ऐसे तो लड़कों का मन बढ़ जाता है नशे पानी जब करते हैं, नशे में तो ऐसे काम होता है। लड़का भी खूब इतना इतना नशे में था वो।
लड़का इतना नशे में था, ये सामने विधायक का ऑफिस है, उसके विधायक, ये विधायक के ऑफिस के सामने थोड़ी सी दूरी पे ये सब काम हुआ है मैम। वो लोग कुछ नहीं ध्यान दे रहे हैं, तो पुलिस वाले तो कुछ ध्यान नहीं दे रहे हैं मैम। पुलिस तो जब आती है जब सारा काम हो जाता है, जब आती है।
हाँ?
पुलिस प्रशासन नहीं है,
तो पुलिस यहाँ क्या है?
मतलब डर का माहौल है कि मतलब अगर
हाँ पचास परसेंट डर का माहौल है।
पब्लिक के हवाले कर दो, सजा पब्लिक देगी उसको जो भी देनी है। हाँ, चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो, कोई भी हो।
जिस तरीके से वीडियो सामने आया है, पब्लिक वहाँ मौजूद थी, फिर भी पब्लिक के हवाले कर दे। अगर आपकी बच्ची होती।
मैडम आज के टाइम में बचाने वाला एक नहीं होगा, वीडियो बनाने वाले पचास होंगे फ़ोन पे। कहीं की बात हो, चाहे दिल्ली की हो चाहे कहीं की भी हो, बचाने वाले एक भी नहीं होगा, वीडियो बनाने वाले पचास हो जाएंगे वहाँ पे।
जैसा कि इनका कहना है कि लोगों ने कहीं ना कहीं अपने जान को आगे रख के ये भी सोचा कि अगर उस, अ, सरफिरे व्यक्ति ने उन पर हमला कर दिया फिर क्या होगा। इस वजह से कहीं ना कहीं डर का लोगों के बीच माहौल था। इसी वजह से उस बच्ची को किसी ने बचाने की कोशिश नहीं की। आसपास बताया जा रहा है कि यहाँ विधायक का ऑफिस है, सीसीटीवी फुटेज है, लोग मौजूद हैं, आप घर देख सकते हैं कि ताले लगे हैं। लेकिन जिस वक्त की ये घटना है, 8 से 10 के बीच ये घटना बताई जा रही है रात की, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई कि उस लड़की जिसकी, जिसका नाम साक्षी बताया जा रहा है उसको बचाने की कोशिश करें। कैमरा पर्सन मिथिलेश के साथ प्रियंका रॉय, The News15.